Hello everyone, welcome to RARA. दोस्तों आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ fair and lovely sun protect SPF thirty glow with UV protection face cream का। और ये आप देख सकते हैं इस तरीके की पैकेजिंग है and this is the cream. और ये uh, जो क्रीम है ये आती है सेवेंटी टू रुपीज की आती है। तो सबसे पहले क्रीम के विषय में देख लीजिए।
ये है Fair and Lovely sun protect SPF thirty glow with UV protection cream. इसके इंग्रेडिएंट यहाँ पर मेंशन है, आप देख सकते हैं। और इसमें पैराबेन भी है, जिनको प्रॉब्लम होती है पैराबेन से वो इसे ना लें। आप देख सकते हैं ये फाइव एक्सपर्ट बेनिफिट के साथ में आती है, healthy glow, reduce tan and dullness, up to thirty X longer sun protection, helps prevent sunburn and pollution से प्रोटेक्ट करती है। और ये यहाँ पर सारी चीज़ें मेंशन है। डर्मेटोलॉजिस्ट टेस्टेड एंड प्रूवन है। सेवेंटी टू रुपीज़ की आती है ये।
अब मैं ये सन प्रोटेक्शन क्रीम अप्लाई करने वाली हूँ जो कि है Fair & Lovely की। और ये आप देख रहे हैं इस तरीके से आप डॉट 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 करके अप्लाई करें और किसी भी क्रीम को आप प्रॉपरली डॉट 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 करके पूरे फेस पर लगा लें। उसके बाद आप अच्छे से मसाज कर लें। तो ये आप देख सकते हैं ये स्किन में एक अच्छा सा glow ऐड करती है और सन प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। और आप इस क्रीम को गर्दन पर भी अप्लाई करें, गर्दन को कभी भी अवॉइड ना करें। तो दोस्तों ये काफ़ी अच्छा glow देती है और मुझे तो ये अच्छी लगी मेरी स्किन के लिए, समर्स के लिए।
तो ये क्रीम आपको टैनलेस लुक देती है, यानी कि जो सूर्य से जो हमारी स्किन को, जो सूर्य की किरणों से जो हमें टैनिंग हो जाती है उससे हमें प्रोटेक्ट करती है। एंटी पोल्यूशन फॉर्मूला है और स्किन को ग्लोइंग भी करती है। जैसा कि मैंने मेरी स्किन पर आपको अप्लाई करके भी दिखाया, बहुत ही आसानी से आपकी स्किन में ये ब्लेंड हो जाती है। और समर्स में अगर आप कोई डे क्रीम लगाना चाहते हैं बहुत बहुत अफोर्डेबल रेंज में, तो Sunscreen के साथ ही आप अपने लिए डे क्रीम चुनें दोस्तों। और मेरे ऐसे बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं जो Fair & Lovely क्रीम लगाते हैं। आपको इसमें सन प्रोटेक्शन मिलेगा SPF 30 और आपकी स्किन भी नेचुरली थोड़ा धीरे धीरे ही सही बट ग्लोइंग होगी अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि कोई भी चीज़ अगर आप रेगुलरली इस्तेमाल करते हो तो वो कहीं ना कहीं आपको रिजल्ट जो है वो प्रोवाइड कराती है और आपकी स्किन से टैनिंग को ये कम करती है और एक हेल्दी सा glow आपकी स्किन में आ जाता है। तो एक हेल्दी glow के लिए आप इसे ट्राई कर सकते हो। और ये पैकेजिंग का जो कलर है ये मुझे बहुत अच्छा लगा, येलो येलोइश शेड है इसका, क्योंकि ये SPF day cream है इसलिए। और ये एज सच मेरे स्किन में तो उतना वाइट कास्ट नहीं छोड़ती है, बट अगर आप बहुत ज़्यादा किसी भी प्रोडक्ट की लेयर लगा लेंगे तो वो फिर अजीब लगने लगता है। तो प्रोडक्ट क्वांटिटी आप बिल्कुल पी साइज अमाउंट में लेकर के ही फेस और नेक पर अप्लाई करें और आप दो से ढाई घंटे बाद इसे री अप्लाई कर सकते हैं। और धूप में जाने से कम से कम दस मिनट या पंद्रह मिनट पहले तो ज़रूर ही अप्लाई करना चाहिए, कोई भी Sunscreen हो या day cream हो या सन क्रीम हो। तो दोस्तों मैं बस यही कहूंगी, आप इसे अपने बजट के अकॉर्डिंग ट्राई कर सकते हैं और बहुत ही ट्रैवल फ्रेंडली है, बहुत पॉकेट फ्रेंडली है, बहुत आसानी से आपके ये पर्स में आ जाएगी, कहीं भी कैरी कर सकती हैं आप इसको। तो जिनको पिंपल है, जिनको बहुत ऑयली स्किन है, उनको तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगी क्योंकि पिंपल की समस्या होने लगती है। लेकिन ऑल स्किन टाइप या नॉर्मल स्किन वाले लोग जो है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है please like comment and share, subscribe to my channel RARA, follow me on Instagram, Facebook, Twitter, tiktok and Snapchat. और आप मेरे अनदर वीडियो जरूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है दोस्तों। Bye bye.